उसको समझें कि वो क्या बात कर रहा है, क्या नहीं बात कर रहा, और डेटा और फैक्ट के बेस में हम इस डिसीजन पे आए कि वो बात सही है या गलत है। The rudest book ever by shwetabhgangwar. अगर आप नहीं जानते कि shwetabhgangwar कौन है तो एक वेल नोन यूट्यूबर हैं और इनके जो वीडियोस होते हैं वो टारगेट करते हैं यूथ को, और वो ऐसे वीडियोस बनाते हैं ताकि यूथ सही ट्रैक पे आए, वो सही डिसीजन ले पाए, अपनी लाइफ को आगे सुधार पाए और एक अच्छे ह्यूमन बीइंग बन पाए। मैंने उनके कुछ वीडियोस देखे और उनमें मुझे एक कॉमन पैटर्न ये नजर आया कि वो हमेशा बोलते हैं कि काम करो, और उसके पीछे एक रीजन है, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। जनरली हमारी लाइफ में बहुत सी चीज़ें गलत हो रही होती है और हमें लगता है कि सब कुछ ही गलत है और हम बहुत डीमोटिवेट हो जाते हैं और हम ऐसे फील करते हैं कि जैसे हम वर्थलेस हैं और हमारा कॉन्फिडेंस लेवल बहुत कम हो जाता है। बट क्या होता है, जब हम कोई काम करते हैं, जब हम अपने काम पे फोकस करते हैं तो उससे हमें एक होप मिलती है, उससे हमें ये दिखता है कि एटलीस्ट ये जो पार्ट है जो मैं काम कर रहा हूँ ये मेरे कंट्रोल में है। और जब ये होता है तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है और इस कॉन्फिडेंस से धीरे-धीरे अपनी लाइफ की बाकी की चीज़ों को हम पॉजिटिव करते करते एक अच्छे लेवल पे पहुंच पाते हैं। तो इसलिए वो हमेशा बोलते हैं काम करो, एंड लिटरली ये बहुत ही एक अच्छी एडवाइस है। Let us focus on our work. तभी आपने देखा होगा कि मैंने एक चैलेंज लिया है कि 21 दिनों में 21 वीडियोस बनाने का, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मैं घर पे खाली बैठूं और मैं अपना टाइम वेस्ट करूं। आप भी उठिए और ज़रूर काम करिए। इस वीडियो में मैं उससे कुछ इंपॉर्टेंट लर्निंग्स आपके साथ शेयर करने वाला हूं। इस वीडियो के एंड तक जरूर बने रहिए और अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको तुरंत सब्सक्राइब करिए। मैं हूं Lokesh Lalwani, Microsoft certified corporate trainer, और आपका तहे दिल से स्वागत करता हूं अपने इस चैनल में learn with lokesh lalwani। तो दोस्तों, पहला पॉइंट, shwetabhgangwar अपनी the rudest book ever में ये बोलते हैं कि यू आर अ प्रोडक्ट। वो ऐसा क्यों बोलते हैं उसको समझना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए दोस्तों, मैक्सिमम लोग जो हैं इस दुनिया में वो क्या करते हैं, जब वो पैदा होते हैं तो जिस कम्युनिटी में वो पैदा होते हैं उस कम्युनिटी के, उनके पेरेंट्स के, उनके नेबर्स के, उस कम्युनिटी के जो बिलीफ होते हैं वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में होता है। उनका एक अपना बिलीफ सिस्टम होता है और वो उस पर बहुत स्ट्रिक्ट रहते हैं। जब उनके पास कोई आता है कुछ अपने बिलीफ लेके तो उनको बिना सुने वो रिजेक्ट कर देते हैं, वो नहीं सुनते बिल्कुल भी, क्योंकि वो अपने बिलीफ सिस्टम पे बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट होते हैं। और यही चीज़ वो अपने बच्चों को सिखाते हैं। अब इससे क्या होता है, जब वो बच्चा बड़ा होता है तो वो भी उसी बिलीफ को मानना शुरू कर, कर देता है बिना क्वेश्चन पूछे कि एक्चुअल में सही है या नहीं है। और जब वो स्कूल में जाता है, कॉलेज में जाता है और उसको डिफरेंट बिलीफ सिस्टम के लोग मिलते हैं तो ना ही वो इससे अग्री होते हैं, ना ही ये उनसे अग्री होता है। और ये जो आर्ग्यूमेंट है वो हीट होके फाइट में बदल जाते हैं, और जिससे कि क्या होता है कि कोई भी सेल्फ इंप्रूवमेंट नहीं होती।
तो shwetabhgangwar ये बोलते हैं कि हमें हमेशा ये सिखाया जाता है कि what to think instead of how to think. अगर हम उनको ये सिखाएं, अपने बच्चों को अगर ये सिखाएं कि how to think, या अभी अपने अंदर ये चेंज लेके आए कि how to think, इसका मतलब क्या है, हर एक चीज़ के हम लोग क्वेश्चन करें, हर एक चीज़ को अपने इंटेलिजेंस के हिसाब से समझें, हम भेड़ चाल ना करें। उससे क्या होगा कि कोई भी अगर डिफरेंट बिलीफ सिस्टम का पर्सन हमारे पास आता है और कुछ बोलता है तो हम अपने मेंटल लेवल के हिसाब से उसको फिल्टर करें, उसको समझें, उसको रिजेक्ट ना करें, उसको समझें कि वो क्या बात कर रहा है, क्या नहीं बात कर रहा, और डेटा और फैक्ट के बेस में हम इस डिसीजन पे आए कि वो बात सही है या गलत है। अगर गलत है तो उसका साथ ना दें और उसको प्यार से समझाएं, अगर वो सही है तो उसका साथ बिल्कुल दें और बाकी लोगों तक भी वो ट्रुथ को स्प्रेड करें। इससे करने से हमारी एक इंडिविजुअल पर्सनैलिटी बनती है जो कि अक्सर लाइफ जीते जीते खो जाती है। अक्सर हम लोग बड़े तो हो जाते हैं बट एज ज़्यादा बड़ी होती है, अंदर से हम लोग बच्चे ही रह जाते हैं, क्योंकि आपको भी पता है एक सर्टन लेवल के बाद हम लोग लर्निंग करना छोड़ देते हैं, सेल्फ इंप्रूवमेंट करना छोड़ देते हैं, क्वेश्चन पूछना छोड़ देते हैं, हम क्यूरियस नहीं रह जाते। इस वजह से हम भेड़ चाल बहुत ज़्यादा करते हैं। तो हमेशा समझिए कि आप एक प्रोडक्ट हैं और आपको एक अच्छा प्रोडक्ट बनना बहुत ज़रूरी है सोसाइटी के लिए और अपने लिए खुद भी। तो इसीलिए सेल्फ इंप्रूवमेंट करते रहें, हर एक चीज़ पे क्वेश्चन ज़रूर पूछें और हमेशा याद रखें that you have to know how to think instead of what to think. Nobody should tell you what to think, you should always focus on how to think. दोस्तों, दूसरी एक बहुत इंपॉर्टेंट लर्निंग इससे मिलती है हमें, जो कि है रिजेक्शन। इसके ऑथर shwetabhgangwar हमें यह समझाते हैं कि जब भी इस दुनिया में किसी इंसान को रिजेक्शन फेस करना पड़ता है तो दो में से कोई एक रास्ता वो चुनता है। रिजेक्शन किस तरह की? सपोज इंटरव्यू की रिजेक्शन, एक इंटरव्यू, दो इंटरव्यू वो रिजेक्ट होते जाते हैं। दूसरा, अगर आप किसी को पसंद करते हैं वो अगर आपको रिजेक्ट कर दें, तो इस तरह की और बहुत सारी रिजेक्शन। तो दो रास्तों में से कोई एक रास्ता इंसान चुनता है। पहला, वो बिल्कुल मायूस हो जाते हैं कि यार मेरे से तो कोई इंटरव्यू क्रैक ही नहीं होगा, मैं वर्थलेस हूँ, कोई वैल्यू का नहीं हूँ, उनके कंधे ऐसे झुक जाते हैं, बिल्कुल डिप्रेस फील करते हैं। जिनको वो पसंद करते हैं वो उनको पसंद नहीं करते और सीधा उनको मना करते हैं, तो वो बिल्कुल डिप्रेस हो जाते हैं, यार मैं कुछ भी नहीं हूँ दुनिया के आगे। और दूसरा इंसान ये ठान लेता है कि अब मैं इसको करके दिखाऊंगा, मैंने ये इंटरव्यू क्रैक नहीं कर पाया, तूने मुझे रिजेक्ट कर दिया, अब मैं इतना पैसा कमाऊंगा कि तेरे को मैं जॉब पे रखूंगा। इस लड़की ने मुझे मना कर दिया, अब मैं इतना पैसा कमाऊंगा, इतनी शोहरत कमाऊंगा, इतना स्मार्ट बन के दिखाऊंगा कि ऐसी सौ लड़कियां मेरे आगे पीछे घूमेंगी। ये देख के लगता है कि दूसरा रास्ता बिल्कुल ठीक है क्योंकि इसमें हमें सक्सेस मिल रही है, बट ऑथर के हिसाब से दूसरा रास्ता भी गलत है। क्यों? क्योंकि इसमें आप दुनिया से रिवेंज ले रहे हो। इसमें अगर आप सक्सेसफुल हो भी गए तो आपको सेल्फ सेटिस्फैक्शन नहीं मिलेगी। इसीलिए ऑथर कहते हैं कि जो भी आप काम करें वो सेल्फ के लिए करें, अपने सेटिस्फैक्शन के लिए करें, आप दुनिया के लिए नहीं करें, क्योंकि दुनिया को फर्क नहीं पड़ता, वो बोलकर भूल जाते हैं, चले जाते हैं, लेकिन आपको जो है अपने आप के ऊपर फोकस करना है।
दोस्तों, तीसरी इसमें से लर्निंग ये निकल के आती है that you should treat yourself as a nation. आप अपने आप को एज एन इंडिविजुअल इंसान ना समझें, अपने आप को एज अ नेशन समझें और जो भी आपके लोग आसपास हैं उनको भी एज अ नेशन समझें। अब इसको इस तरह से लीजिए, अगर इंडिया के ऊपर कोई कब्जा करना चाहे या उसको बुली करना चाहे तो हम एकदम रेजिस्ट करते हैं। सिमिलरली अगर आपके ऊपर कोई कब्जा करना चाहे तो आपको भी उसको रेजिस्ट करना चाहिए। अपने आप पर दूसरे को इतना हावी नहीं करना चाहिए ताकि आपकी अपनी इंडिविजुअलिटी खो जाए, आपकी अपनी डिजायर ही बिल्कुल खत्म हो जाए, क्योंकि आपको अपनी लाइफ में बहुत आगे बढ़ना है। अगर आप ऐसा करेंगे अपनी इनिशियल स्टेज पे ही तो ये चीज आपकी इंडिविजुअलिटी बिल्कुल खत्म कर देगी, आपकी जो सक्सेस बनने की जो चाह है, आपकी ड्रीम, वो सारे क्रश हो जाएंगे। सो बी योरसेल्फ और अपने आप पर किसी को हावी ना होने दीजिए। दोस्तों, फोर्थ लर्निंग इसमें से ये निकल के आती है that you should admire people but not follow. तो हमारे जो ऑथर हैं shwetabhgangwar, वो ये बोलना चाहते हैं कि आप लोगों को एडमायर करो इंस्टेड ऑफ फॉलोइंग देम। इसका ये मतलब है कि आप उनकी अच्छी बातों को सीखो लेकिन उनको ब्लाइंडली फॉलो मत करो। बहुत सी पब्लिक फिगर ऐसी हैं जिनको हम लोग ब्लाइंडली फॉलो करते हैं। विराट कोहली हैं या बॉलीवुड में अक्षय कुमार हैं या कोई भी इस तरह के जो पब्लिक फिगर्स हैं, हम लोग उनको ब्लाइंडली फॉलो करना शुरू कर देते हैं, जो कि गलत है, क्योंकि हर एक इंसान कई टाइम पे सही होता है और कई टाइम पे गलत होता है। अगर हमको ब्लाइंडली फॉलो करेंगे तो गलत चीजों पे भी हम उनका साथ देंगे जो बिल्कुल गलत है। आप सोचिए, क्वेश्चन कीजिए, हर एक बात को समझिए, उनको एडमायर जरूर कीजिए, उनकी अच्छी बातें जरूर इनकॉर्पोरेट कीजिए अपने अंदर। सो, दोस्तों, जो अभी तक मैंने लर्निंग आपके साथ शेयर करी therudestbookever में से, आपको अच्छी लगी होंगी, आप ज़रूर इनको अपने लाइफ में ढालिए। और इस बुक में सिर्फ ये चार लर्निंग्स नहीं है, इसमें टोटल 17 चैप्टर्स हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इस बुक को बाय करें। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका ऑलरेडी लिंक दे दिया है, आप वहां से जाके इसको बाय कर सकते हैं। और नीचे कमेंट में लिख के ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। प्लस अगर आप चाहते हैं तो इस तरह के और बुक के ऊपर मैं कुछ वीडियो बना सकता हूँ, तो आप ज़रूर मैंशन करें। इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। टेक केयर दोस्तों, बाय बाय।